Dear student, we have to discuss about the lifelong learning for the sustainable development. अब हम जो बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि mother's education, father's education, mother's motivation और फादर मोटिवेशन। हम ऑक्यूपेशन के अंदर तो ट्रेनिंग करते ही करते हैं, ऑक्यूपेशन के अंदर तो हम अपग्रेडेशन करते ही करते हैं, और हम ऑक्यूपेशन के अंदर जो हमारे पास प्रोफेशनल्स हैं वो अपनी नीड बताते हैं, इदारा नीड को असेस करता है, उसके बाद उसके बाद ट्रेनिंग मॉड्यूल तैयार होता है और ट्रेनिंग मैकेनिज़्म बनाया जाता है और उसको ट्रेन करने के बाद उसको अपग्रेड कर दिया जाता है। लेकिन ये लाइफ लॉन्ग लर्निंग सिर्फ ऑक्यूपेशन के लिए ज़रूरी नहीं है। लाइफ लॉन्ग लर्निंग हर मदर के लिए और हर फादर के लिए ज़रूरी है। मदर को भी ये मालूम होना चाहिए कि उसका बच्चा जो है उसको क्या चाहिए, उसको एनवायरनमेंट के बारे में पता होना चाहिए, उसको ये नॉलेज होना चाहिए, फादर्स को भी और मदर को भी। अब जब हम देखें फादर्स और मदर की बात करते हैं, every person is a father adult and every female is a mother. Adult जो है वो मदर है। अब बीइंग अ फादर मुझे मालूम होना चाहिए कि मेरे बच्चे को किस किस्म की ग़िज़ा चाहिए, मेरे बच्चे को वैक्सीनेशन कैसी होनी चाहिए, मेरे बच्चे को मुख्तलिफ बीमारियों से बचाने के लिए मुझे किन किन कामों को करना है। और सेम फॉर द मदर, कि मदर को पता होना चाहिए कि उसकी हेल्थ के हवाले से बच्चे को बैलेंस डाइट में क्या देना है, ये नॉलेज है और इसका उसको पता होना चाहिए। इन्वायरमेंट में कौन कौन से मुज़िर असरात हैं, उनसे मैंने बच्चे को कैसे बचाना है। उसके बाद उसे पता होना चाहिए कि उसे कंटिन्यूसली ये मालूम होना चाहिए कि मेरे बच्चे को अब इस स्टेज के ऊपर, यानी कि अगर हम उसको बर्थ से बात करते हैं तो बर्थ से लेकर वन बाय वन जो स्टेज आ रही है उसमें उसको क्या क्या एसेंशियल चाहिए, फूड के हवाले से, वैक्सीनेशन के हवाले से, इन्वायरमेंट के हवाले से। कि फूड के हवाले से उसको बैलेंस डाइट कैसी चाहिए, उसके बाद इन्वायरमेंट के हवाले से उसको इन्वायरमेंट से कैसे बचा के रखना है। इसके ऊपर हम काफ़ी पहले भी गुफ्तगू कर चुके हुए हैं। इन्वायरमेंट्स के असरात जो हैं, वो हमारी पोल्यूशन जो है, उसके बाद क्लीन वाटर जो है, इसके ऊपर हम गुफ्तगू कर चुके हैं। ये अब ये चीज़ें एक मदर के लिए, ये चीज़ें एक फादर के लिए हमें चाहिए कि उसको नॉलेज दें, ना सिर्फ नॉलेज दें बल्कि उसको मोटिवेट करें।
देखें, गवर्नमेंट का काम या एनजीओ का काम या इंटरनेशनल जो डोनर उनका काम है अवेलेबल कराना। अब जितने भी रिसोर्सेज हैं या जितने भी चीज़ें हैं उनकी अवेलेबिलिटी को इंश्योर करना या इंटरनेशनल का काम है, गवर्नमेंट का काम है और एनजीओ का काम है। उसकी मैं एक छोटी सी आपको एग्जांपल देना चाहूँगा, वो ये कि इंटरनेशनल एजेंसी ने या डोनर ने भी आपको वैक्सीन प्रोवाइड कर दी, गवर्नमेंट ने उसका प्लान बना दिया। अब देखें, जब तक एक मदर और फादर जो है पहले नंबर पे उनको अवेयरनेस नहीं होगी, फिर वो मोटिवेट नहीं होंगे, तो उस वक्त तक हम उसकी यूजेबिलिटी और उसको जो बेनिफिट हम लेना चाहते हैं और जो आउटपुट हम लेना चाहते हैं हम उस वक्त तक नहीं ले सकते। तो इस हवाले से हम हमें चाहिए कि हर फादर और मदर उसको उस बच्चे के हवाले से, जब हम बच्चे के हवाले से बात करते हैं तो बच्चे का हवाले से बाई बर्थ से शुरू हो जाते हैं कि बर्थ के फ़ौरन बाद पहला मरहला जो है वो उसका वैक्सीनेशन का है, दूसरा मरहला जो है वो उसकी न्यूट्रिशन का है, तीसरा मरहला जो है वो उसको बैलेंस डाइट का है, फोर्थ जो है वो उसकी एजुकेशन का है। अब ये देखें, अगर मैं इस हवाले से बात करूं तो इसका मतलब ये हुआ कि हर फादर हर मदर को इसके बारे में ना सिर्फ अवेयर होना चाहिए बल्कि इसके बारे में उसे सेंसिटिव होना चाहिए, और सेंसिटिव होने के बाद जो रिसोर्सेज एलोकेट किए होंगे उनसे उसको मैक्सिमम बेनिफिट उठाना चाहिए। अब मैक्सिमम बेनिफिट उठाने के लिए जब तक उसको अप्रोप्रिएट टाइमिंगली चीज़ों के बारे में इल्म नहीं होगा उस वक्त तक वो नहीं कर सकता। यानी अगर एक फादर और एक मदर उसको ये मालूम नहीं है कि किस टाइम पे कितने माह पे बच्चे को कौन सी वैक्सीन लगनी है और वो मोटिवेट नहीं है, तो उस वक्त तक वो उसको यूटिलाइज नहीं कर सकता। इसी हवाले से जैसे हमने सारी बातें की, बैलेंस डाइट को भी बारे में उसको मालूम अगर नहीं है कि क्या करना है तो उस वक्त उससे लिए भी बच्चे की सेहत पर असरअंदाज होगा। न्यूट्रिशन के हवाले से, एजुकेशन के जैसे जैसे बच्चा बढ़ेगा तो अब इसको एजुकेशन के लिए मुझे कौन से इदारे में लेके जाना है, मुझे कौन सी एजुकेशन दिलवानी है और किस तरीके से करना है। तो लिहाजा एडल्ट एजुकेशन के अंदर हम जब बात करते हैं तो उसमें फादर और मदर, वो तमाम जो शादीशुदा लोग हैं उनको अपने बच्चों के लिए हमें ना सिर्फ अवेयरनेस देनी है बल्कि उन्हें मोटिवेट करना है, और मोटिवेट करने के बाद उनके मुताबिक उसको अमल पैरा होने के लिए ज़रूरी है।